कि अज़िए नुक्सान पर नुक्सान अरे कहां हो तुम लोग साला ये तो नक्षा ही पलड़ गया कहा तो हम मिल बन करके उस जमिन पर सेवन स्टर होटेल डालने की सोच रहे थे और कहा ये सरकारी नोटीस आ गया अगर घाटा ही घाटा है तो सीक यूनिट करके सरकार खूद मिल पर कबजा कर लेगी मैं तो अब भी बोलता हूं वर्करों को बोनस बोनस दे के मिल को शुरू कर लो वरना एक साई चोरियों और इंपोर्ट लाइसंस के जरीए जो भी कमाते थे हाथ से जाएगा अरे काहे को दे दे बोनस 2400 वर्करों को पिछले 6 साल से बोनस नहीं दिया है अंदाजा है तुम्हें कितना रुप्या देना पड़ेगा बिहारी अंकल मेरे हिसाब से तो बचने का यही तरीका है जिससे मिल भी बची रहे और गरीब वर्करों की दुआई भी बिले तो क्य मैं तो कहूं के मिल को आग लगा दो ना बोनस देना पड़ेगा ना कमसा लो आगे सिंगा लंका सराज 11 बजे की मीटिंग आपकी मिस्टर दिख विजी अगर यह सोने जैसी जमीन सरकार के हाथ में चली गई तो आपका सेवन स्टार खोलके करोड़ों कमाने का सपना सपना मेरे सपने हमेशा सच हुए हैं जालान तुम विकार की फिकर मत करो जड़ा रवी को आ जाने दो सारी मुश्किलें चुटकियों में आसान हो जाएंगी मगर जमाई बाबू है कहां वह आए क्यों नहीं इस मीटिंग में वह दिल ली गया है एक मिनिस्टर के बेटे का केस ल मेरे बेटे ने रेप किया है अगर यह सच है तो मैं इसे जूट साविक करते हुआ ताजुब की बात है जड़ साब कि इंडियन पिनल कोड में अगर खून की दफा 302 है तो बलातकार करने वाले की दफा उसके आसपास 301 या 303 क्यों नहीं क्यों बलातकार करने वाले को दफा 310 दी गई है जो मामूली जेब काटने या डराने धमकाने जैसे जूर्म के काबल है इसका नतीज़ा ये है जड़ साब कि बलातकार करने वाले को सिर्फ साथ साल की सजा मिलती है तो मैं बलातकार करने वाले को फासी की सजा दिलवाता फासी की सर रवी वर्मा आपके बेटे का केस लड़ रहा है कि उनके खिलाफ लेकिन बड़े दुख की बात है जग साब कि बलातकार का शिकार होने वाली बाइज़त और बेकसूर लड़कियों को अक्सर कानून से न्याय नहीं मिलता और वह इसलिए मिलाट क्योंकि मिस रागनी जैसी आपके बलातकार के लवज को हत्यार की तरह अपने फाइदे के लिए इस्तमाल करती है और इन और तो की वज़े से जब भी कोई लड़की सचमुच की फर्याद लेकर आती है तब भी कोई उस पर यकीन नहीं करता अब्जेक्शन मिलार्ड मिस्टर रवी तो मेरे अब्जेक्शन यह तो सराइसर जूटी तो हमत है जूट सच का फैसला अगर आप करेंगे मिस्टर प्रॉसेक्टर तो फिर जद साब की क्या ज़ूरत अब्यक्शन और रूल्ड जिन तीन गवाओं का जिक्र मेरे काबिल दोस्त कर रहे हैं यानि कि होटेल ब्लो मून के रि नहीं बता है कि उन्होंने मिस्स रागनी को उस होटेल में पहले भी कई बार अलग-अलग कमरों में रात पिताते होगी जूट है कितना चार्च करती हैं आप एक रात का मिस्स रागनी तो हजार धाई हजार या तीन अब बखवास की तो मैं सबान खीश लूगी तुम्हार मुलार की धन्ला कर सकती है कि लागमीर कर सकती है कि इसको डिक्र सकते है यो रसकल उट मैंसे agreement में था cinema कुझि नहीं मुझे बोलने जिए मिलोड या रवी मुकभन को गलत टर Isn't the Lord यह रही मिस्स रागिनी के ग्राहकों की लिस्ट जिन्होंने दो धाई हजार रुपे देकर उसकी साथ रात गुजारी है उनमें से कई इस अदालत में भी मौजूद है आपने जूटे गवाप पैदा किये हैं आपके तीन गवाबी है इसमें कौन सी बड़ी बात है रिश्व मुच्छा आप अदालत की कारवाही को चलने दीजिए मिलोड सबसे पहले मैं अप्रोच दी बेंच मिलोड कम चैंबर अदालत के कारवाही दस मिनिट के लिए मुल्त भी की जाती है एक शरीफ औरत को बाजारू औरत साबित करके आप अच्छा नहीं कर रहें मिस्टर रव जुर्माना भी और जुर्माना भरने की सूरत में दो साल की सजा और बढ़ाती चाहिए एक्सीद मी मिस्टर रवी नहीं मैं यह कहना चाहता था कि बलात करका यह मुकदमा अगर मैं वापस ले लूँ तो क्या वादा करते हैं कि रागिनी पर आप ब्लैक मेल और मानानी का और में यह मुकदमा दावा दायर नहीं करेंगे रही है करोंगा से बदके वकिनमीन मुकदमा वापस ले लिया है कि इस विछ दूबरी करती है आपने तो कमाद कर दिया मिस्टर रवी यह वादे की मताबिक यह 17 एकट के वे फारमाउस के कागजात हैं जो आपकी पत्नी के नाम है आइंदा अपने बेटे से कहिएगा कि रीव वेप ना करे वरना मैं अगली बार दुग नीफिस लूँगा कि अज़े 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 हुआ है हलो क्या कर रही है तुमसे मतलब कल आने वाले थे और आज आरे हो गारी से पोले हो फ्लाइट कैंसरी डूंट तेल मी अग्वी में कम से कम दो कंटे और हैं अ मैं मर जाओंगी मरे तुमारे दुश्मन मैं जल से जल दूआ पहुंच रहा हूं लेकिना इस जोश को ठं अब पूजा भी तो आती होगी तूसंसे फिर क्या फाइदा है अलो अब क्या कर रही हो जान मरने की तैयारी कर रही हूं सोच रही पंखे से लटकू या अपनी उगलिया बजली के प्लग में डालो अरे तुमारे अगली फ्लाइट का क्या हुआ हो जाएगा हो जाएगा ज में आऊ तो बताओं अगर आगया तो क्या कर लोगी देबोच के पटक दूगी फिर थमाही ताय कीश कर एक तरह बच्ट बंगे फिर कसके किस लोगी फिर सारी बाते फोन पे कर ओं क्या ओहो फोन पर तो सिफ मेन्य पूछ रहा हूं मेरी जान खाना तो पलंग पे खाएग आए ने न आपके मेरी जान हिर स्काँने बहुत मज़ा आता है हम तो वह जा यहा इस कि अ बूद नहीं है आँ जोड़ें आँ है अबिए वी बनाता हो तेरा मूद तुम सांस लेती हो, तो मेरा दिल धड़कता है, जान, जब ही ओड़ खुलते हैं, तो लगता है कि तुमने मुझे चुपके से पुखा रहा है, याँखें, जब जब इन आखों को देखता हूं, तो ऐसा लगता है कि रिष्टों के समुंदर में टूपता जा रहा हूं, टूपता जा रहा हूं, हूं, जुँआ पर छोड़ना, न, देखने तो, हलो काजल, हलो पापा, अ मिठे रवी आगया, हाँ, पापा आ गया, तो प्रस्टों करो, हाँ, याँ, काफी देर हो गई, कॉल हैं हाब बुलाती हुँ हां रोभी अरे पापा का फोन है तो ना बात करो है है डाइड वेलकम बिटे फ्लाइट लेट थी क्या हां डाइड अच्छा एक अरजेंट मीटिंग आन पड़ी डाइड ऐसी भी क्या मुसीबत आ गई तुम क्लब पहुंचो वहीं बैठकर डिस जाने के ट्रेटी अचाइड आज आजा मेरी जोटी गुडिया पापा आगए हां विकरिंग लेट जा रहे हो इसाइड आपकी नाना जी ने बुलाए वहीं जा रहे हैं पापा मैं भी जाओंगी आपके एक्जैम से बिटा ने बिटा आप ड्यारी के कपड़े खराब कर र कम का चलिए जबाई राजा ये लो चनाम रिथ बहुत बुरा जमाना चल रहा है लिवट्या तुभी ताई इसको जड़ा देना इसका कैसा मूतर गया तुम फिकर ना करो मैंने तो तुम्हें भी बहलाया था वाई पूजा अच्छा अब मेरी चोटी गुडिया जूस और देहेज में आई है हाँ हाँ आपने तो मक्षा इबदल दिया हमारा तो जी करता है जमाई बाबू के पांचे क्राइम में कर ही डालूं बचाने के वास्ते आप जो हो आजी वी क्या मुसी बता गई डैडी तुम खोदी देख लो मिल के बारे में नोटिस आया है काजर यौर हस्बंड समेजिशन आइटेल यू अरे तो स्रिफ रेप केस था बॉम ब्लास के केस में फैसे कई लोगों को इनके पती ने तो ऐसे निकाल लिया जिसे दूद में से मक्ही अरे भाई रुपए पैसे भी तो इन्हीं लोगों से मिलते हैं शरीफों की हैसियत कहां के इनके पती को अफॉर्ड कर सके अरे दिल्ली वाले केस में तो उल्टा लड़की को ही प्रस्ट्रीट साबित कर दिया था पिचारी रोती पिड़ती रही कमाल का दिमाग पाया है तु कोई इंट्रेस्स नहीं रह जाएगा कि खूम फिरकर जमीन आप ही कि रह जाएगी कि तो चार दिन शुब बैठेंगे उसके बाद सेवन स्टा होटेल बनाने का परमिशन ले लेंगे लेकिन हाँ डाड़े मिल को आग लगाने से पहले इंशॉरंस चेक कर लीजिए अगर आ पर यह मार्केट से अच्छा सा करजा उठा लेंगे कि वह अलग फैदा हो कि हां लेकिन एक बात याद रखिएगा कि मिल पूरी तरह जलकर खाख हो जानी चाहिए पाइब रिगेड मौका ये वारदात पे कम से कम तीन चार घंटे के बाद पौशनी चाहिए लेकिन इसमें खत्रा है रवी अगर याग फैल गई तो बाजुवाली बस्ती के लोग भी इसमें मारे जाए ये और यहू के साथ गुंतों पिस्ता ही है जालान साहब इसमें लो थैंक यू पपा चलें है ओके कुद नाइक स्युन आपके बाइब यह नक्षा बदल कर कहा जा रहा है संगाल साहब आज यह नहीं रुखेंगा क्यों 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 है आज अठारा जून है अठारा तरीकों क्या होगा आज के दिन मैं बाप बना था अच्छे है अप्य बदे डालिंग लव यू यह तो महारा बद्दे प्रेजंट इल्ली के पास एक खुबसूरत सा फाम हाउस सत्रा एकर का यह फार्म हाउस का मैं क्या करूंगी अरे करना क्या है जान कार्टन में दौड़ोगी तितनियों के साथ खेलोगी पता है यह सारी की सारी ब क्या करूंगी रभी क्या है क्या यही कि तुमने एक सीधी साधी लड़की को प्रॉस्टिट साबित कर दिया कि तुम से किसमें और तुम ने उस आदमी को भी बाहसत बड़ी करवा दिया जिसने बॉम ब्लास्ट में कई जाने ली थी कमें डारें कम मैं एक लॉयर हूं जो केस मेरे सामने आएगा उसको लड़ना ही पड़ेगा चाहे पता हो तुम बुरा कर रहे हो पाप कर रहे हो पाप पुर्णे कुछ नहीं होता है जा अपनी हैस्टित के मुताबिक अपना काम करो अब यहीं पुर्णे है यहीं धर्म है पुर्णे का इनाम वहां से मिलता है तो पाप की सजा भी वहीं से मिलती है अच्छी बात है अगर मैं कोई पाप करूँ तो इसकी सजा मुझे देना इस तरो रहे डालें कि नहीं रवी आज के दिन तुम्हें भगवान से यही मांगूंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे मिले क्यों मोट का कचला कर रही हो कि सजा तो यह कहलाती है कि मोहबत करने वाले को महबत की जगे भाशन दो तुम्हें तो मेरी जान हो हो ना मेरा तेल मेरा चिकार मेरी मोबत कर दो कर दो कल रात मेट्रोपॉलिस मिल में भयानक आग लग गई जिससे मिल जलकर पूरी तरह काथ कोई और हमारे संबाद दाता वहां आप पहुंचे और म्यूनिसिपल कमिशनर सत्य प्रकाश से उन्होंने बात की जिन्होंने कहा कि वो नहीं मानते कि ये कोई हाथसा है पेश है एक रि पूरी तनख्वा नहीं मिली ना कोई बोनस दिया गया चार मेने से मिल बंद है और 64 दिनों से मजदूर हड़ताल पर बैठे तब तो कोई आग नहीं लगी मगर जिस दिन लिबर कोट का नूटिस मिला कि सरकार अब इस मिल पर कबजा कर रही है और नाग लगी पर ये तो इ जान माल के नुकसान का जिम्मेदार है उसे कोट में खसीट कर सक्स से सक्स सजा दिलवा ये तो साला लक्षा ही उलट गया है गईब हैस पानी में और साथ में हमें भी ले गई सारा इस सत्यप्रकाश बड़ा ही कड़क आदमी है जो कहेगा वह करके दिखाए तुम लोग बहुत जल्दी परेशान हो जाते हो तो तेल देखो और तेल की धार देखो मैं आपका बहुत बड़ा फैन मिस्टर सत्यप्रकाश आप कि इतने इमानदार और उस उनों के पके इंसान है यह तो सारा शहर जानता है जबकि आपको तो सारा हिंदुस्तान जानता है मिस्टर अभी वर्मा मतलब की बात कीजिए यह यह आपकी सफ़ा को यह भी बहुत मशूर है चली मतलब की बात करते हैं मैं मेट्रोपॉलिस मिल के मालिक की तरफ से आया हूं जिस मिल को आपने सील कर दिया मिल तो जला दी गई है और मैंने जमीन पर कबजा ले लिया है उस जमीन पर मेरे क्लाइंट होटेल बनाना चा पर मैं आपको एक इंट तक रखने नहीं दूंगा कि तुम्हारे क्लाइंट ने सिर्फ मिल को आग नहीं लगाई बलकि गरीबों की जोपनियों को फूंक दिया है कितनी कीमती जाने गई है उसमें पता है यहां सुनकर बहुत दुख हुआ है लेकिन मेरे क्लाइंट हर मनने वाले की फैंली को पचास हजार रुपे देने के लिए त्यार है पच्छास जब कितना दुर्भग यह मेरे देश कि यहां 50 रुपीए देकर कोई वोट खरीद लेता है पाँच हजार देकर दंगे करवा सकता है 25,000 देकर किसी का खून करवा सकता है और अब सत्यप्रकाश अपनी कीमत बोलिए ठीक सुनाया अपनी कीमत बोलिए अभी आपने कहा कि मैं बहुत इमानदार हूं और अभी आप मुझे जिश्वत देना चाहते हैं यह मानदारी भी बड़ी अजीब चीज होती है मिस्ट सत्यप्रकाश एक आदमी 10,000 को ठोकर मारकर अपनी मांदारी बचा लेता है लेकिन अगर वह 10,000 10 लाख में बन जाते हैं तो वह सोच में पड़ जाता है और अगर करोड मिलता है तो कहता है चलो फिलाल ले ही लेते हैं मंदिर में 501 रुपे का प्रशाद चड़ा कर माफी मांग लेंगे और मैं आपको रिश्वत देने के जुर्में जेल नहीं भीजवा सकता इन्हें धक्के मार कर बार निकाल देना मिस्टर सत्यप्रकाश चुकि मैं एक वकील हूं राए देने की फीज लेता हूं मगर आपको मैं एक राय मुफ्ट में देकर जा रहा हूं कि दर्या के बहाओ के खिलाफ तैरने की हमाकत मत कीजिए थक जाओगे दूप जाओगे बह जाओगे कि अब नाश्य देश्टर हूं कि अब कर दो जाओगे पराए तेरा अपरल ठीक रहेगे जैसा ने समझे भाई साहब तब तक तो अमारा करन भी आ जाएगा चुट्टीों पर अच्छा कृश्न कार ये श्यगुन संबाल लो कि आज से हमारी बेटी तुमारी हो गए और तुमारा बेटा हमारा अरे विने के से नहीं आया आप तर यह लोग में भी आ गया आओ बेटा विने मैं आपको गिरफ्तार करने आएं उसरा कि विने बड़ों से इस तरह मजाख नहीं करते बेटे काशी मजाक होता मां लेकिन इन पर किसी पुर्शोत्तम जालान से रिश्वत लेने का इल्जाम है और बतकिस्मती से इन्हें गिरफदार करने की जम्मेदारी मुझ पर सौपी गई है जब कि आप यह अच्छी तरह से जानते हैं कि मेरे बाउची जैसे इमानदार इंसान ढूड़ने से भी नहीं म पिर भी तुम्हारे हाथ चोड़ती हूं तुम्हारे पाँ पड़ती हूं देखे आप मेरा काम और मुश्किल मत कीजिए माजी चलिये सर पी अरे यह कैसा फर्ज है तुम्हारा जो सही और गलत अगर इन पर बद्लामी के दाग लगेगा यह दो पल भी ने जी पाएंगे बस करो सुषिला मुझसे इमानदारी की कीमत मांगी जा रही है तो मुझे चुकाने दो लेकिन तुम अपने आसो मत चुकाना है हो सकता है बाद में तुम्हें इनकी ज़रूरत पड़े चलिए इंस्पेक्टर भी नहीं करो स्कूज में इस्पेक्टर क्या मैं इंसे दो मिनिट बात कर सकता हूं कि आल राइट अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है सर कि आप मिल में लगी हुई आग की जांच रोख दीजे कि मैं आप फिलागे सारे इल्जाम हटा दूआ है बड़ी हिम्मत है तुझ में लड़के कि मैंने सुना था जूट के पाऊ नहीं होते हैं उसे सच के साहरे चलना होता है यह सब किताबी बाते हैं सर और जिंदकी कोई किताब नहीं मेरी राय मानिए मैं आपके बेटे जैसा हूं मेरी बेटे जैसा है तू अरे डूब मरता मैं अगर मेरा बेटा तुमारी जैसे होता तुम्हारा ना कोई धरम ना कोई इमान पैसो की खातिर खुद की आत्मा तक को बेच चुके हो तुम नहीं नहीं मेरा बेटा तुमारी य अज़ान देर बता है देश के दुष्मनों के लिए आतंग है मेरा बेटा आतंग सब्सक्राइब कर लिया है काप्टेन करें इंस कमांड सर आउट और जाउट सर चाहनों ने बच्चों को छपा के रखाए सब्सक्राइब कर दो बच्चो कोड़ हैगा तू बच्चो कोड़ाइगा तू देख उनकी आखो में छेपे हुए खौफ को देख यही खौफ में तेरी आखो में देखनाँ ताहू माने नी माने नी कुले में तलाना बच्चो कोड़ाइगा करन गार्ण करन कारन गर्ट्रोल यॉरसलफ करन करन गर्ट्रोल ही जड़ आई जड़ धिड़ कि आपी बोदे टीटेंक यू हभी बोदे विया प्राउड ऑफ यू क्याप्टन करन हमें नाज है आप जैसे बहादूर अफसर पर बहादूर तो सब होते हैं सर मैं जरा सा लखी हूं मैंने कभी कोई रिश्वत नहीं ली मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए मेट्रोपोलिस मिल में लगी आग की जाच करने से मुझे रोकने के लिए मिस्टर सिंगाल और मिस्टर नट्वर सक्षेर्या वगरा ने मुझे रिश्वत देनी चाही थी चुकि मैंने वो रिश्वत नहीं ली लोग रहें मिस्टर सट्यप्रकाश यह मुकदमा आप पर उनसे रिश्वत न मिस्टर सट्यप्रकाश को रिश्वत का पैसा कबूल करते हुए देखा इजाजत है मैं नीचे से शुरू करता हूं सबसे पहले मिस्टर सट्यप्रकाश का अपना भरो से मन पियन रामपाल सिंग हाजिर हो अब मैं क्या बुरूजस सहाब चोटा मू बड़ी बात इन्होंने मेरी आखों के सामने ही रिश्वत ली थी अमाम सबूतों और गवाहों के बेयानात को मद्दे नजर रखते हुए यह अदालत शिरी सत्यप्रकाश को रिश्वत लेने के जुर्म में दो साल कैदे बामशक्कत की सजा का हुक्म देती है आप फिकर मत करना जी मैंने करन को बुला लिया है हम लोग हाई कोट में अपील करेंगे आप बिल्कुल चिंता मत करना जी लगसिक्षे लगज में लगाई श्याण़ में लगज लग लगज लगाई! भी लगज से लगजने लगजिया है कर दिया उसके लाठी में आवाज नहीं होती वकील उससे डर देवता जैसे मेरे पती पर पथर फैंकने वाले हाथ यह इन लोगों की नहीं है यह तो तेरे हाथ है तेरे इसका हिसाब भी तुझे चुकाना पड़ेगा याद रखना दो चलिए माजी चलिए कोई मेरे करन को मुला ला तुन इतनी देर क्यों लगा दी इतनी में तो वकेल रवी वर्मा ने तेरे पिताजे को बे इएमान साबित कर के जेल भी बिजवा देया बेट जल्डी कर जाख उड़ाला जा जाजआ ऊविए हम क्या होगि बहुत देर हो जाये अब दक ना जालए क वाह रभी बाबु वाह क्या कांटे से कांटा निकाल आया अपने मज़ा आ गया मगर भाई ये दो साल बाद वह वापस लोटेगा और फिर से हमारी फाइले खुलके बैठ जाएगा तब जो आदमी दो साल की सजा काटके आता ना बहारी बाबु सरकार उसे दोबारा नौकरी नहीं देती बूल जाओ उसे कदम हो गया उर्शोतम तुम अपनी बिल्डिंग उठा लो ठीक है सबसे उचापेंटास में रहा होगा बिल्कुल सर नेकी और पूछ पूछ रहा डाड़ आप भी बेफिकरी से अपने होटेल का काम शुरू कर दीजिए मैं चलू ओके बाइज हैं सिंगाल साब सिंगाल साब हमें तो तसली नहीं है साब को अधमरा मत छोड़ो उसे कुछलना है तो पूरा कुछ लो मतलब ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी मालो अगर वो अधियोन सत्यप्रकाश रहा जेल में आत्मात्या कर ले तो हो कही को करने लगा आत्मात्या समझा करो क्यों को जैल में जब कोई अ systems कहते हैं क्यों है और जिस आदमी के आँखेंपो जाती है तो समझे लुग क्लभी म्हां करों पिछलेartedोते अपर नहीं करते पीछले दुन कुणकर जैक अपनी जोटी कैसे कर नहीं है मत समझाइए मैं बहुत अच्छी कर रहे हैं बहुत अच्छी डिवुटी कर रहे हैं इक पेटे को अपने बाप से नहीं मिलने दरें यह च्छुनू हां एम कैप्तेन करन कमांडों फास इंडियनामी कोम इसे मिलना चाहता हूं ठीक हे आप मेरे साथ है एक. हम सबसार खोलू प्रिजि दरवाज पोलो प्लीज। यह कब हुआ। और झीक उत्युवेर्स पांच सो उन्चास में आत्म अत्या कर लिए loss और खबर मिलता ही हमने लाश का पंच्च नाम शुरू कर दिया markers कि अपहां करते हैं कि अ कैfendim का अबाबुछी मां करन बाबुजी का बबुछी का सबब्ची बुली है का बबुछी कै अब बाबुछी इसाथ हुआ। कि मौत का जिम्मेदार कौन है आत्मात्या करने वाला खुद ही अपनी मौत का जिम्मेदार बता है कि आत्मात्या नहीं है यह कि मेरे बाबुजी जिन्दगी से प्यार करते थे कि सिंदगी क सामना करने वाले इंसान थे उआए भुट महत्मात्या नहीं कर सकतेекс मम करें सबकी आप् собир कर रहां नेذ्ट का रहां कर रहां है का फैस की मारा थायोति mean हुआ हुआ है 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 पापा देखो मुझा ड्रॉइंग में थ्री साफ मिले है तब देखेंगे पापा नहीं अभी देखो हाँ यह क्या क्या आपने ने टेबल खराक पर दिया पापा सौरी बोलने से घलती ठीक नहीं हो जाती है डिसपलेन नाम की भी कोई चीज है कि नहीं ओहो यह लोजवाई राजा सब कुछी को गया अब ही ने से सर पर चाड़ा के रखा है हाँ सर पर चाड़ा कर रखा है और रखूंगी आप जाओ ना पाल्टी में ऐसे बच्टी को डांटे जा रहा हो जोड़ा नहीं बच़्ान कोई बाट नहीं बैठा आटे ही जल्दी-जल्दी पूजा के साथ क्या खेलेगी गाई भीवार्मू प्रेसे अच्छेंश किस अच्छेंश करेंस मुझे अच्छेंश जिकार टेंश कोई ने रूख़ धिर कोया था क्या था व्हाँ लो था बागा? मैंननना डॉड़े थार यह था लो इन्हेंस लोज़ना जो परकता टाव जढे inflam Dollग लिख बIST आचे व Já बस्त आब इड़ Snधननी घड़ बहुन अे भीर जाई यान सवसे में भीर आ致 क्डिम में फस्त आबड बहुः क्बड़ इंव आू बहुन अ बहुन ч pa様! अजर! आजर! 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 खाल! आजर! आजर! हुआ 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 है सिंगाल साथ उन दोनों को आपरेशन थ्रेटर ले गया है सर गोलियान चलाने वाले को पहचान लिया गया है उसका नाम करंट सिंग है कि पिछले दिनों जेल में म्यूंसिबल कमिशनर सत्य प्रकाश ने खुदकुशी कर ली थी यह उन्हीं का बेटा है कि ऑफिसर पुरे शहर में नाखाबंदी कर दो और वायरलेस पे मेसेज भेज़ दो कि करंट का जल से जल पता लगाया जाए यह सर कमिशनर मेरे बच्चों पर गूलियां चलने वाला हम जल्द से जल्द उसे गिरफतार कर लेंगे आप बेफिकर रहें मिस्टर सिंगा आपकी बेटी और दामाड ठीक है ना हम रवी वर्मा को बचाने में काम्याब हो गए लेकिन एक गोली उनके दिमाग के हिस्से को चूकर निकल गई मुझे डर है कि कहीं वो अपनी याददास नखो बैटे है इस्कूज मी मिस्टर रव्मा मिस्टर रव्मा मिस्टर रव्मा लीज स्पीक तो मी मैं डॉक्टर प काजल आगी क्या आगी मिस्टर रवी शुक्र कीजिए सिंगाल साब कि उनका दिमाग बिल्कुल खाली नहीं हुआ अगर उन्हें काजल याद है तो मीट की जा सकती है कि काजल के जरिये उनको सब याद आ जाए बस यूँ समझ लीजिए कि रवी के बन दिमाग की चाभी सिर्फ एक है और वो है काजन वर निया बाद्ने साथ ऌड सया है याल को अजिए यूच़् युदी यूच्भलव यूश्य। वरनिया बिल्स एक्वति है युदी नहीं तृबड़ है ओार भी युदी यूदी युदी है अधरा बिल्स्तूदी है कि यह तो बड़ी गनीमत हुई कि रवी के जगह काजल मर गई है ने यह मत समझना कि मुझे अफसोस नहीं हुआ अफसोस जुरूर हुआ लेकिन अगर रवी मर जाता तो समझ लो कि हम सब भी उसके साथ मर जाते ना बात तो सौ ठका खरी है अरे भई हमारे वो सारे काले धंद यह हो तो उसके सामने उसकी काजल होनी चाहिए जब भी वो होश में आए अरे अब जो दुनिया में नहीं रही उसे क्या आसमान से उतार लाएंगे कि होसला रखे सिंगाल साहिब बंसल जी कैसे होसला रखो कि दामाद है जो अस्पताल में जिन्दगी और मौत से लड़ रहा है और बेटी जो हमेशा खाली साथ जोड़ गई है नहीं नहीं यह आपकी बेटी नहीं यह कैसे हो सकता है यह तो मैं कहता हूं यह सवाली नहीं उठता बंसल मैं मानी ने सकता कि यह औररररर मेरी रानी मेरी चुमक चलो हाई मैं मर गई रहां किसमा ए इधर दे है इती देर में आधी कर दी मुए ने थोड़ी सीत अपी है है ना करे दिखा रही है कजरी तुजो नाचे है ना छमक के तो कसम से जी यूं करे है कि अब भी के अब भी खेल जाओं चलो हाथ मत लगाई हो काटके फैंक दूंगी प्लड़ी फूल अभी टेम है लगन में कर ले कर ले मुझोरी अरव्याह के बाद सारी की सारी अकड़धरी रह जाएगी हाँ भले पधारे हुकुम सेवा मैं तेरी चोरी चाहिए बंबई लेखे जाना है मैं तो बोलू जी कोई फिलम बिलम में आक्टिंग करने का तो नहीं है हुकुम हाँ आक्टिंग ही करानी है तू दाम बोल यल्ले अरे चार-पांसो तो रोज ठीक कमा ले ओ छोरी चुप करो जी नसे में कुछ का हुकुम रोज का चार-पांच हजार कमावे महाली चारी और अगर हम लाख रुपया देकर तुमारा नक्षा ही बदल दे तो कितना लाख अच्छा तुम बोलो तुम बोलो दो तीन चार-पांच लाट ठीक है का कहो हुकुम है साथ ऐसा मज़ा कच्छा कोली तो आट नो मैं अरे तुम बोल दस दस बोल दस ठीक है वह तो बोलय भी साथ ले चला हुकुम जो दस भी सजात ठीक समझा अधर ले दे बासी कड़ी में उबाल अपने चिडिया का नक्षा मांगा था चिडिये के घोसले का नई हुकुम आप तो अरी कजी भारा सलाम बोल अपने गुड बोलू साब जी का करनू है को प्रोग्राम तो भितर जा मैं भी तो बोलो हुकुम भाव ठीक बोलो जी मतलब अभी तो नथ भी नहीं उत्री है मारी छोरी की देखे भाई जी हमें कौन साउस लड़की से व्याह करना है आप लोगों का क्या भरोसा हुकुम कही दागदार करके लटा दोगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा ना देखे ओधर काम खतम है और इधर आपकी लड़की वापस मैं तो बोलू जी छोरी आपकी गुलाम है ले जाओ दोस्पीस दिन ज्यादा भी रखोगे तो कोई एक्स्ट्रा चारज नहीं हम भी दिलवाल वाल ग्याद चाहुआ ड्याद बच्ट्पाज करो नहीं होगा नहीं होगा तो नहीं होगा तो नहीं होगा तो इसक्स्ट्रा अकूर आपकी अधर तो उस्सा तो ओधर करते हैं करन भहिया, यूर अंडर अरेस्ट। कि अपने हत्यार फैंक दो नहीं जब तक मैं से खतम नहीं कर देता तब तक कुछ नहीं जो कहना है जो करना है इसके बाद करन भया तुम यहां से बच कर नहीं जा सकते प्लीज अपने आपको मेरे हवाले करो प्लीज कित अव्याव यह करन पागल है क्या जी यहां पागल है यह जो मुल्क की सरहदों की हिफाज़त करते ना सर यह पागल ही होते हैं इनके लिए जिन्दगी सिर्फ एक मिशन है जो ठान लेते हैं करके ही दम लेते हैं अगर रवी को कुछ हो गया होता तो हम जानते थे कि करन यहां जरूर आएगा इसलिए हमने मिस्टर रवी वर्मा को पहले ही शहर से बाहर महफूज जगे पर शिफ्ट कर दिया है और इस वक्त वह डॉक्टर आनन की सानिटोरियम में बिलकुल हिफाज़त से हैं सिंदा हेल्य हटाइटल है शुरूरोट असय。 बता मैं काउन? मिक हूं हूं काजल सुझदर जिसे थाज वैसा सुन्दर मांगडो जैसे डॉक्टर आनन काई साने टूरंप सुन्दर है ना है जैसे मेडिकल स्टोर्थ जैसे खुब्सुरत वाइन शॉप चमचान गाट का गेट मुनसी पाल्टी का गाडन है ना ऐसा सुन्दर बोलो मैं कौन काचल काचल क्या बात बता हुआ तो मुझे काजल क्यूं बोलता है इस तीक में काला हूं सिर्फ काजल ही काला नहीं होता शुक्ता है बोलना में कौन काचल सुन्दर काचल मैं ही फोनुदर काचा कि मntक कराशोतन का लिए वन एंट हुआ तोड़ या थेमयर रशेर चारसो चालिस वा प्हें सब कुछी थिखता है कई और कोछी दूट जाता तो पेशन्ट को बताएगा तो मेरे को क्या बठाएगा मैं बोलता कुछ है सब कुछ और है का आद्मी ए तेरा नंबर वाट कब से खाली है तुझा कुछ मालूम ही मेरे स्टैचू भाई निकाल दीना हवा निचोड दिया निम्बू दूद में डाल दीना हट्टी कबाब में यह क्या हो रहा है सर पेशंट का बीपी बढ़ गया है बीपी पेशंट का ने तुम दोनों का बढ़ गया है पेड़न मेरा तुड़ यह आज फिर है कि अलो रभी काजल इसकी नोगाजल पर सुयट की विए पिनट की विए ओपरेशन रगे निकाल दीजिए उव्य करता रहेगा सुंदर काजल इसकी बीवी का नाम है जिसे बहुत प्यार करता था आज वो इस दुनिया में नहीं है तो कि इसको मैं इसकी बीवी दिखाए देता हूं यह तो अमने सोचा ही नहीं सुंदर काम करो यह कपड़ उतारो साड़ी और ब्लाउस पेंड कराओ हो सकता है इसे तुम्हें देखकर इसकी बीवी याद आ जाए अगर ऐसा हो गया ना तो सारी प्रॉब्म ही सौल हो जाएगी इसे अगला पिला सब याद जाएगा इसका दिमाग ठीक हो जाएगा और सोचो मैडिसेन के थ्यास में तुम्हारा नाम अमर हो जाएगा तुम दोनों पिर शादी कर ले ना आरे रे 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 तुम दोनों की शादी होगी नन्ने मुन्ने प्यारे परे बच्चे होंग ऐसे होंगे तुमारा ओप्रेशन अगर मेरी चाजी होगे तो दिन्दी की वर कुमारी मरेगी और यू करते रहेगी सुद्र तो हाव वी चुड़े काजल आएगी तुमारी काजल कि आना ही पड़ेगा उसे आप इतने दिल से दिल की घरायों से उसे याद करते हैं उसे भी कांचान मिलता होगा जरूर आएगी वह आना ही पड़ेगा उसे अपके आगे हाथ जोटी उसे बढ़ापे मेरी मिट् आजने वाली इस घर में आएगी एक बार देख तो लोता है कहते हैं बिल्कुल काजल जैसी है खाक जो कहता उसके मूं में खाक ना तो मेरी काजल जैसी आज तक कोई हुई है ना कभी होगी है बीतर चल काहे सिंगाल बाफू खा गए ना चक्कर अच्छा तो इनकी डूटी पे आए हूं मैं कहूं साब जी गुड मॉर्निंग बोलूं हाँ घनी पंटास्टिक से जावट कर रखिया सेट ने मम्मी मम्मी अब आगा है अब कहां टिले गए थे मैं आपको कब से इंतिजार कर रही थी कौन सी रेस पैनी यह मम्मी फैंसी शो में गए थी सो स्वीट अच्छा आपने प्रॉमिस किया ना आके वीडियो गेम खेलूंगे अभी नहीं बेटे अभी ममा थाकी हुई है अरे पापा का है वो भी तो आपके साथ गए थे वो दिल्ली गए बेटे ममा आ गई है अब पापा भी आ जाएंगे यहाँ आप जाके सोजाओ पूजा को ले जाकर सुलात हो चोड़ तुझे तो पवित्र करना पड़ेगा राम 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 देखो यह बच्ची तो मने चोखी दिखे साब जी पर यह बुड़िया मने तेड़ी दिखे अच्छी तरह बोलते हैं हम इने ताई कहते हैं मेरी बेटी थी न काजल उसको इन्हों नहीं पाल पूस कर बढ़ा किया था हमारे लिए तो सागी हुई ना हां हां साब जी पर हमारे लिए तो सोतेली हुई ना आप समझा देना बेफजूर मेरी बेज़दी खराब ना करें मने प्रोब्लों मुझा एगी जवी वर्मका है उची ने मालों कहां छुपा रखा है रवी वर्मकुन मुझे नी मालों मैं सच बोलता हूं मुझे नी मालों सच बोलता है सच बोलता है सच तो यह है कि मेरे बाबुजी ने तुझ से रिश्वत ली थी सत्य प्रकाश एक बाइमान अफसरता थी आप कि अगावे में किसके बेखावे में रवी वर्मा के बहकावे में और शाइब तो कहां है रवी वर्मा वह साइकरेंट सेटार सानीटरिय है मुझे ही फोड़ दो प्यूज़ है कि अवार झाल! कर दोड़़्िक नाम है और खोती जा की यार खार जोर यारो फो तो है अजिे रहा है आए खार रहे हूा अजयल के अजए, करता आए आज़ आ गया बैठना पाजल अब गिरना नहीं संबाल कर बैठना मैं एक मिनिट में आता हूँ काजल पास्टर्ड तूने मेरे बापुची की जान ली और तू सोचता है कि तू बच जाएगा अज मेरी तरफ देख देख मौब कैसी होती है देख देख शाबाज करन शाबाज जिसकी बहादूर के किस्ते में पड़ता था अखबारों में आज एक मुर्दे को मार रहा है ये मुर्दा नहीं है डॉक्टर ये मुर्दा मेरी गुली खाने के बाद होगा अच्छा खासा ये लगता है तुमने इसके हालत पर गौर नहीं किया देखो इसे गौर से देखो ना होश है ना एसास ना दुख जानता है ना सुक जानता है ना जीना जानता है ना मनना जानता है और यह हालात तुम्हारी वज़े से हुए हैं क्या कुसूर था इसकी पत्नी का जो बेवज़े मारी गई कुसूर तो मेरे सीधे साधे इमानदा बाबुजी कभी नहीं तो इसलिए तुम अनापशनाप लोगों को मारते फिर होते इसे मारों के मुझे मारों सब को मार दोगे क्या होगा उससे तुमारे बाबुजी फिर से जूएँगे बड़ी शानती मिलेगी उनकी आत्मको आप यह जो तुम्हारे सीन्दे में बदले की आग है ना उसकी तसलिके लिए तुम इसको मारना चाहते हो कि मारो इसको जान से मार दो इसको वैसे वी एक जिन्दा लाश से जादा कुछ नहीं है कि बड़ी मेनद कर रहा था मैं कि शायद मैं इसको नहीं जिन्दगी दे सका हूं पर नहीं कि जल से जल ठीक कर से डॉक्टर तेसे जिन्दगी जिस दिन तू इसे जिन्दगी देगा मैं इसे मौत दूंगा बहुत कि यह टीना कबाल की असीना इसके साथ मेरे चकर चल रहा था वरना मेरी शादीश से हो जाती मेरे साड़े पांच बच्चे हो जाते हैं क्या हुआ नहीं समझा दूसरा सुन एक लड़का जा रहा था मुझसे भी काला सफेद कपड़े पहन कर एक सदाजी ने देखा उसको बोलो ओ तेरे पीछे काला काला डामर लगा हुआ है उसने का सदाजी मदाग मत करो मेरी पैंट पिछे से फटी हुई है क्या हुआ नहीं समझा तूने मुझे बहुत पकाया ना मैं भी तरको पकाऊंगा तीसरा सुन एक लड़का भागता हुआ अपनी ममी से बोला ममी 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 किचन में ने रामू नौकर है ना लक्ष्मी नौकरानी से चुमा चाटी कर रहा है उसकी मां घुसे में आकर उसको ब हाना कि निकेश्य कूछ नियूकरावक किमक्स चैण कूछ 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 होता है कि दर गयी तू अरे कलंग मैं पिक्चर देखने खांगे की हां तूम आमको पिक्चर में कहां देखने देता है मैं तुम तो हम को सब्सक्राइज निकातों चाहिछ निकातों पान। रभी रभी अलए बोगो उसको अलए रभी आप और उसको यह लगाईज आख अह गर दिल घख और तू औरत है कि बुल्डोजर देख मेरा क्या हाल बना दिया पकड़ लिया है क्या पकड़ लिया किसे पकड़ लिया क्यों पकड़ लिया इतनी जल्दी हमारा साथ चुटने वाला नहीं है दोस्त नहीं जाने दूगा जो चारे पसे आएगर इंधंट करके ने सब क्या है मिस्टर संगा क्या है डॉक्टर अनंध वो करन का बच्छा हजद से आगे बढ़ रहा है हमें डर है कि अऊ चुकल मुरदों का शेकार नहीं करता डॉक्टर कि आप करन को शेर के रहें नहीं मैं मिस्टर रवी को मुर्दा कह रहा हूँ रवी की तो आप देखी है न आपने उसके जान को तब तक कोई कि खतरा नहीं जब तक वह अच्छी तरह से ठीक नहीं हो जाता डॉक्टर जब अप काजल को उसके सामने लाकर खड़ा करतेंगे है कि वह अपकी काजल का वह तैयार हुई कि नहीं अरे इधर कहां चली आ रही है कि इधर कहां चली आ रही है मतलब भूख लगी है कुछ खाने को लेने आए हाँ उधर चल उधर खबरदार जो मेरी रसोर के भीतर पाऊ धर आतो नचनियों का डेरा समझ रखा मेरे घर को उठाया मुह और चली आई भीतर ये ले खाना ठूस ल मिट्टी में मिला दिया यह का चली गई आए राम राम यह क्या है यह क्या मतल बुढ़िया तु क्या समझे मने को वागती नहीं काटी भी दिखा आगे बढ़ी तो काट गडूगी तब ना थेल सेरी तो आठे प्रिया ठोड़ चाहम कि फिर त네 कि भील प्रम छाओंग और किया हुआ प्रिये वरay फिर दिर श्रुम जर कि अिरीकए दुम क्वा रॉडा है था एड इनिक रहो यह बेटी दुखो चुका हो हूँ शाय रवी की जिन्दगी बचा सखूँ इसकी जिन्दगी का जली के नाम पर ठाटिकी हूं अब नहीं पशुल साइब if इंसलेट लिए जाओ यासे चोड़ जोंब आरी किस वत कुपड हाँ हाँ जाती हूं जाती हूं जाती हूं गुड्मोर्डिंग अरे तेरे नोटों की काथे नहीं था कज्री आओ ना धोके में आई थी अचैने के कजली देखकर रहा बड़े लोगों का घर केसा होता है ऐसा होता है सालस इसा होता है जी जाती हूं और तेरे नोट भिच्वादू की तेरे को में फिर मत कई हो कि कजली ने कई नहीं है हाई राउ तर फोली अकमबकति मारीने तर राइटू स्लीप काजल अरे क्या हुआ पिछले साथ दिनों से ना यह खुद सोता है ना मुझे सोने देता है अगर यह नहीं सोया अगर यह नहीं सुया तो मैं हमेशा के लिए सो जाओंगा मेरे लिल्ली के शादि से पहले भी दुआ हो जाएगी मेरा बच्चा पैदा होने से पहले अनात हो जाएगा डॉक्तर साहब इसको नींद का इंजेक्शन लगा दीजिए सुन्दर इसको दवा बन रहे है, काजल सुर्मा बोल, बिंदी बोल, लिपस्टिक बोल, नेल पॉलिश बोल, काजल मस बोल, काजल मस बोल अरे तुमेव विद्याद्रविनम तुमेव, तुमेव सरवमम देव देव सारी, सारी, ओ, इस आल राइंट, भूक लगी है, खाना दू या फिर बोतल लादू, वही चढ़ा ले, पेट भड़ जाएगा, बोतल तोड़ दी न, अम्मा, क्या बोली, तोड़ दी बोतल, अब ना पिनने की, उसके बाद क्या बोली, अम्मा, साब जी ने कहा था, जो माज से अम्मा कहें, मैं अम्मा ना हूँ तेरी, ताई हूँ, काजल मुझे ताई कहती थी, ले, अरे-अरे-अरे, काजल की जगे यह नहीं, वो है, वेज पे, चल, यहां बट, ची, कैसे खा रही है, ऐसे नहीं, काजल यू खाती थी, उठा चमठ, चमठ उठा, ऐसे, मेरा आशीरवाद तेरे साथ है, मेरा भगवाद तेरे साथ है, याद रग बच्ची, तु एक अच्छे काम के लिए जा रही है, ममी, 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 पापा को साथ ही ले क्या रहा, मैं उनके बिना नहीं रह सकती, पारा! खार! खonst髑ट को, कि न हमें लुह, कि ले प्हेश टो हुज ज़ कि लञाल समल, लायत ज़ Samfericon कि लुब लुमों२in लुमुमुß, लो छसके लेपोर कि लुमुमों युमुमुमुन लुमुमुमुमुमुमниц लग लुर छुमुमुमुम Really हो कि नह हां रहत्स़思न अच्छा हुआ कि हमसे पहले कुछ क्या आ गए नहीं तो हमारी भी आलत यह होती शेड़ा देखें किसी भी बात की चूक नहीं होनी चाहिए हर काम मुझत्यादी से होना चाहिए लीजिए थैंकियो माजी माजी आप तकलीफ मत किया कीजिए मुझे अच्छा नहीं लगता है इसमें तकलीफ कैसी दामाच जी मुझे तो बुरा लगता है कि रात रात दिन दिन आप घर के बाहर पहरे पर खड़े रहते हैं और जब भी मैं आपसे बिंती करती हूं कि आप घर में आकर बैठे तो आप मानते ही नहीं माजी रिष्टे जब फर्स की रास्ते में आड़े आते ही तो किस तरह चुपते मैं आपको समझा नहीं सकता जैसे आप ठीक समझें कि आपकी चाहिए सर आपका फोन है रात बहुत हो गई है बेटी पुलीस का पहरा भी सक्त है अब और इंतिजार मत कर अब करन नहीं आएगा भाईया और राखी बनवाने ना आए ऐसा तो कभी नहीं हुआ मामा मा भाया करन कि मेरे बच्चे कि और कब तक यूँ भटकता पेरेगा कि अब घर लौटा बेटे कर लौटा कि घर लौटा बेटे फर्ज की राह में सिर्फ आगे बढ़ा जाता है माम पीछे लौटा नहीं जाता वाह उदर विने फर्ज की बाते करा है और इधर तू फर्ज की दुहाई दे रहा है यानि मेरी ममता का यह कोई मोल नहीं रहा मुझे जो मेरे बच्चे का दुख खाय जा रहा है उसके फर्याद में किस से करूं मेरा बाहदूर बच्चा चोरों की तरह यहां से वाद छुपता फिर रहा है तो क्या मेरा कलेजा नहीं कटता नजाने वह पुलीस के हाथ कब आ जाए और उसे भासी नहीं बेटा नहीं तो खुद आपने आपको विनए के हवाले करते वह तेरा होने वाला बहनों ही है बेटा वह जरूर तुझे कानूं से रहाई दिलवा देगा यह मेरी मा बोल रही है करन की मा वह सत्य प्रकाश जिसने भला ही अपनी जान दे दी लेकिन पईमानी के आगे खुटने नहीं टेके क्या यह उसी सत्य प्रकाश की धर्म पत्ली कह रही कि सत्य की रा बड़ी कठिन है इसलिए सहूलियत के आगे जुग जाओ इनसाफ की जगे रियायत की भीक मांगो क्या यही कह रही है मेरी मां हाँ बेटा हाँ सिंदूर पॉचकर जैसे दैसे सबर किया है मैंने लेकिन अगर मेरी कोख जड़ गई तो मैं जिन्दा नहीं बच्छों की मेरे इस देश की वीद तो यही है मां कि फर्ज की रहा पर एक बेटे की बली चाड़ा कर मां इसलिए दुखी हो जाती थी कि काश उनके और भी बेटे होते हैं तो वो इनसाफ के खातिर उनको भी कुर्बान करते थी अब अब तू मुझ से कह रही मां कि मैं अपने देवता जैसे बाबुजी के हत्यारों को माफ कर दो बाभ मेरा मरा है मेरा यहां आग लगी हम अदिल्ख जासर दें सकता माई जिस बेटे के सर पर खोन बांद कर उन्हों ने सारवत पर भीज दिया था कटने के लिए कि ए आज उनका वही बेटा इंसाफ की जंग में कितनी कुर्बानी दे सकता वो देख रहे है माँ वो देख रहे है मैं अपने आदर्श पिता के मौत पर आसू भाकर बैठ जाओं नहीं माँ नहीं तुने किसी कायर को नहीं जनम दिया सच्चाई की इस जंग में अगर मैं मिट पी जाना मा तो दुख ना करना फक्र करना बस भाईया बस आज के दिन ऐस आज ये शुब बाते नहीं बोलते हैं तुझे देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं बहें दे सकते हो तो भरोसा दो भाईया कि अपना खयाल रखोगे भगवान करें मेरी उम्र भी लग जाए मेरे भाईया को देर है जल्दी जल्दी करो दूंड़ो उसे अब रवी को सेक्योरीटी की जरुवत पड़ेगी सिंगाल साब जो रवी आया था और जो रवी आप लोगों के साथ जा रहा है ये दोनों अलग-अलग इंसान है ये अपनी पुरानी जिंदगी के बारे में सब कुछ बूल चुका है क्या मतलब मतलब ये सिंगाल साब आज एक सीधा साधा साफ सुत्रा कोरे कागस की तरह है जैसे जैसे आप लोग इसे इसकी पुरानी बातें याद दिलाएंगे इसे आइस्ता आइस्ता सब कुछ याद आ जाएगा इसका मतलब जमाई बाबु पहले की तरह रवी वर्मा तो बन जाए बांगडो प्यार करते हो तो जताना भी चाहिए गले नहीं मिलोगे क्या हुआ है पेशन्ट बनकर आया था दोस्त बनकर जा रहा है अल्दो बैसर अभी को पतना प्रभू तेरा धन्यवाद है यह सब कौन है यह वह अभी तक पकड़ा नहीं गया है रवी जी बेटे हम चलते हैं मुझे इन लोग के साथ जाना है ठीक है मुझत मिछा करते जाएं सेट जी मैं मुमीठा कर लूँ हाँ ताई रवी कोई खिला दो इसके साथ हम सब का मुमीठा हो जाए तो क्या हुआ बेटे मैं तो रोज गिजाता था नहीं पापा हाँ देखो ऐसे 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 D is for my daddy works hard for me M is for my mommy as loving as can be we are all a happy family more 놈 मुझे ब्रण um जो मूप मुझे हनु मुझे मुझे कि सु biss मुझे साभ रवी तूँ चलो, उसे तुम्हारी जांको कड्या है रवी तूँ चलो ईहासे तुम्हें इमैरी किसम् जो जोटो उसे दागरiation जोदी रभी जोदी है लेकिने को ने काचर अपीचे है बागा रभी रभी जोदी है कुछ भी कीजी बेरे रभी को कुछ नहीं होना चाहिए कमिशर चाहिए यही यही खौफ मैं तेरी आखों में देखना चाहता था वकील हर बैमान और बुरे आदमी के सीने में खौफ भर देना चाहता हूं मैं और यही सजा देना चाहता हूं मैं तुम जैसे लोगों को सजाए मौत कि अग्या कि अग्या कि अग्या कि कि मैं केता हूं सामने से हट जाव नहीं करन भीया बहतरी इसी में कि आप अपने आपको पुलीस के हवाले कर दीजिए सामने से हट जाव विन्या कि वादना मैं तुम्हें भी गोली मार दूंगा मारिये तो मारिये ना सारी की सारी खाली कर दीजिए हो सकता है एक हाद मुझे छेट कर रवी वर्मा के भी पार निकल जाए हट जा विन्या कि तू जानता है मा के सुहाग का बदला लेने के लिए मैं बेहन का सुहाग कुर्बान नहीं कर सकता हाद जा आरे जिम्ट रवी वर्मा प्रह को तूहर इस वर्मा कि अ इस वर्मा कर लुए है कि बदला आरे जाए वो मुझे क्यू माने चाहता है लुए तुम यह सब मत सोचो वकील कितने मुकद्ट में जीतते हैं एक आधार भी जाते हैं कई दोस्त बन जाते हैं और कोई दुश्मन भी काजल जी तुम मुरवी कुछ संभाल कर घर ले जाओ देखना ये परिशान ना हूँ काजल यह यह मुसां कि यह ऩो सकते में ऑफार कर दो खिए को बनोतर लेकिर समय लेट silanto मेरलिक देखो को बचा सकती हो पूजा को मा का प्यार दे सकती हूँ देखा है मैंने अथ्यू अधे नियूजा घर को बसादो बन जाब ख्री से काजल पंचाू को जबते हैं जो कोजे लो कुछ का मिय ए ओ हुआ हाई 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 बड़ी गजब की एक्टिंग करती है री तू फिल्मों में काम करेगी हाँ ताप की इवन बनवा दूगा तुझे सुभाज गई है ना मेरा लंगोटिया यार है मैं लगवा दूगा तुझे हाँ बस कलेजा ठंडा करते मेरा अज़ा पाज भज़ा पाज़ा पुझे ताप मोट्टिंग स्वित्स का अधर एक दोगरो प्सक्रा राइए नहींडा प्सक्राइए ग्रों बाप्सक्राइए तूच्छ जे लाइए नहींडा प्सक्ति लाइए जाए हाँ पाड़ी को तुझे पाड़ी के जुए तक पाड़ी जो क्लिए पाड़ी दो अधिक जा थे जा रुक्ड़ा रवी जिसने तो अपनी बीबी समय जा है रवी बेटे हम उससे देख लेंगे तुम यहां से जाओ हम उसका नक्षा बदल देंगे तुम जाओ बेटे जाओ जलो कर जलो जलो उसने मारा तो मारा सिंगाल साहब लेकिन आपने क्यों मारा इसलिए बेवकूफ कि उसे अभी असलियत नहीं बतानी है पहले वो ठीक हो जाए अपना काम पहले जैसा अपने हाथ में आ जाए उसके बाद कहेगा ना तो उस नाशने वाली को उठाकर तेरे बंगले में डाल देंगे जी भरके उसका नाश देखते रहे ना समझा जाल जाल नहीं काजल बस काजल यह तुम्हारा अपमान नहीं मेरा अपमान किया उन लोगों ने यह लोग अच्छे लोग नहीं काजल यह न तुम किस मुझ से कह रहे हो तुम भी तो उन ही में से एक हो यह शयद हूँ पता है वह करन मुझ पर क्यों गोली चलाना चाहता सा क्योंकि तुमने उसके मांदार बाप के दामन पर दाग लगा कर उन्हें जेल भिजवा दिया और शर्म के मारे उन्होंने आत्महत्या कर ली यही तो मैं बताना चाहता हूं काजल उस भले आदमी ने आ पाजल क्यों हो सकता है मुझे पता ना हो यह सकता है कि मैंने तुम्हें रोका हूं और तुमने ना माना हो हां मुझे याद आया रोका था तुमने, तुमने मुझे कहा था कि भगवान मेरे पापकी सजा तुम्हे दे और वही हुआ, करण ने गोलिया मुझ़ पर चलाइं और वो सारी कि सारी तुमने अपने उपर धेली, यह भगवान, तुने फिर भी मेरी काजल को मुझे वापिस लोटा दिया, कि मैं सुपकार का बदला कभी नहीं चुगा पाऊंगा लेकिन हाँ मैं प्राइश्चित करूंगा मैं अपनी पापो का प्राइश्चित जरूर करूंगा तुम किसलिए आये हो तुम यहां माजी मैं अपनी घलती कभूल करने आया हूं माजी मैं बहुत पच्टा रहा हूं this पको कोई मतलब नहीं है क्या होगा इससे कि मेरे पती को स्वर्गवास हो गया कि मेरा बहादूर पॉजी बेटा हत्यारा बन कि नहीं कि अब चाहे भगवान भी तुझे माफ कर दे मैं माफ नहीं करूंगी मुझे माफ भी नहीं चाहिए माजी मुझे सजा चाहिए और भगवान के हाथों नहीं तेरे हाथों कि मैं तुझे प्रत्यक्ष भगवान मान के पूछता हूं कि तुम मुझे बता कि मैं क्या कर मुझे कोई रहानी दिखाई देती मां और तू ही मुझे बता कि जब एक इनसान एक इनसान को एसास हो कि उसने भूल की है और उस भूल का पच्टावा करना चाहे तो क्या करें आखिर कोई तो सेजा होगी नेसे गिरे हुए इंसान के लिए कोई तो होगी हां सेजा तो और तूने अपनी पत्नी को मैंने बहुत कोशिश की अपने करन को रोकने की पर उसके सर पर खून सवार था गोलिया तो वो तुम पर चला रहा था मरन हो गया तुम्हारी पत्नी का भगवान उसके आत्मा को शांती दे जा बेटा जा मैं कौल होती हूँ किसी को सजा देने वादी कौन है वो बोल अपनी ताई समध छुपा मेरी बच्ची क्या वो रवी तो नहीं हाँ सच तो यही है कि तेरी काजल गुजर गए तो तो फिर वो वो काजल नहीं कजरी है और यहां है तेरी काजल का दूसरा रूप हाँ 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 मैं भगवान से यही मांगोंगी कि तुम कोई पाप करो उसकी सजा मुझे ही मिले कि सचाई तो एक नहीं दिन सामने आनी ही थी है रवी कि बड़ी तबस्या कि यह कजरी ने तुमको एक नई जिंदगी देने के लिए आज जो तुम यह जिंदा हो होश में हो कजरी के वज़े से हो माफ करना मेरे दोस्त तुमने तो अच्छा काम किया हैं और लिखना हो सकता है कि पिछली जनम के तुम्हरे कुछ अच्छे करम या काजल के साथ तुम्हारा सच्छा फ्रेम जिसकी वज़े से आज तुम्हारे अंदर का शैतान मर गया और इंसान जाग गया कि अब देखो अपने आपको सिर्फ शिरीर नहीं ऐसे लगता है कि अंदर की आत्मा भी धुलकर नहीं हो गई है समहलो अपने आपको मुझकले तो अब आएंगी तुम्हारे रास्ते में सारी जिंदगी तुमने जूट का साहरा लिया है सच का सामना करने में थोड़ी तक्लीफ तो होगी ना बड़ वेल अच्छा नहीं किया कि तुम अच्छे इंसान बन गया हो बड़ लग बड़ वेस्ट अफ लग सारे मुहले की ओड़ों ने चान देखकर खाना खा लिया लेकिन एक तेरा ही करवा चौता नोखा है सवेरे से भूखी बैठी है कुछ खाले नहीं ताई अभी तो आते ही होंगे ना उन्हें देख लो फिर खालूंगे अब ना सुनती मैं तेरी पगलूई कुछ खा ले तब न मिलेगा पेट के बच्चे को कुछ इस बच्चे की इतनी फिकर मत कीजेता है पता नहीं क्या लिखा है इसके भाग्य में कभी तो उनको पता चलेगा कि मैं काजल नहीं कज्री हूं एक नाचने गाने वाली बाजारू और तब क्या उस बच्चे को स्विकार करेंगे तर ना पड़ेगा उसे उसे स्विकार करना पड़ेगा कज्री क्या कुछ नहीं किया तुने उसके लिए अपना सब कुछ तो नौचावर कर दिया उसे बचाने के लिए अब उसके बच्चे की मा बनने वाली है तो इतना बड़ा बलिदान अगर अब भी स्विकार नहीं किया तो मैं तो यहीं कहूंगी कि बहुत अभ पहला नेवाल अपने हाथ से खिला दो, मैं खाना लगवाती हूँ यहां दस्तकत कर दीजिये, यह आपकी जमानत के कागजात हैं इतने सारे रुपों को इंतजा मानने कहां से किया यह जमानत माजी ने नहीं दी है फिर इन्होंने दी है, मिस्टर रवी वर्मा इतनी बात तेरे समझ में नहीं आती वकील कि सत्य प्रकाश के खांदान में कोई रिश्वत नहीं लेता यह रिश्वत नहीं है मेरी गलती का छोड़ा सा जुर्मान है बाकि जो भी और सजा तो मुझे दोगे मैं उसे सर जुका के कबूल कर लूँ तो में आटक मत कर वकील तेरी यहाथ कंडे मैं खूब समझता हूँ पच्तावा हो रहा है तुझे प्राश्यत करना चाह रहा है तू अरे डर रहा है तू डर रहा है कि मैं तुझे बहुत बुरी मौत मारूँगा अरे हां मारूँगा मैं तुझे और इस बात दुनिया की कोई भी ताकत तुझे मुझसे नहीं बचा सकती आप ठीक है ना सर सिर्फ एक रास्ता है तेरे बचने का सिर्फ एक चनना चाहता है क्या मुझे भी इन सलाकों के पीजे मरवा दे जिस तरह तुने मेरे बाबुजी को मरवाया था सद्यप्रकाश जी की हत्या मैंने नहीं करवाय थी मेरी बात का यकीन करो प्लीज तू मेरी बात का यकीन कर वकील अगर मैं मर गया तो तू जी गया अगर मैं जी गया तो तू मर गया यह लाम Xin कि अ dove गया बेवाकुफिय कि डुष्मन को छड़वाने का क्या मतलब डुष्मन हो नहीं हम उसके दुष्मन हैं क्या उसने मारा नुकसान नहीं कि Влад to hai हम न stemsन किया है क्या वकथब कर तम क्या सोच कि अब भी हो तुम्हारी जान लेना चाहता है कि मैंने काम ही असा किया है दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा दिमाग खराब नहीं दिमाग तो सही हो गया है मेरा मैंने तय किया कि जितने भी पाप लोगों ने मुझसे करवाए हैं उसका मुआफ़जा खुद भी भरूँगा और दूसरों से भी भरूँगा और उन में से एक आप भी है तयार रहेगा तुम सिंघाल से बात कर रहे हो सिंघाल से बात कर रहे हो तुम अपने ससुर से बात कर रहे हो तुम आप मेरे ससुर थे लेकना जब काजल नहीं रही जिसकी वज़े से रिष्टा था तो अब मुझे इस रिष्टे की दुआई मत दीजिए trustee दो ठके की नाचने वाली ने दिमाग खराब कर दिया है अब वो मेरी पत्नी है इसे साब से जिस घर में आप खड़े हैं तो उसी का है तो निकाल लीजे अपनी हीटे तुमारी दो इटो की वज़े से मेरे सारे घर में बद्दू फैली हुई है रवें डोच शाउट मिस्टर सिंगाल इससे पहले कि मैं कुछ कर बैठ हूं किराब अधास किराब स्वांग रचाकर भले घर की ओरत बनना चाहती है आखिर चला दिया चक्कर उस बिचारे रवी पर कम साथ बाजारू ओरत हम बाजारू ओरतें सेट तुम जैसों की घरेलू ओरतों से तो बहतरी है ना तुम तो अपनी ओरतों से कुछ भी मनमानी करते हो और हमें रुपे भी देते हो और तलवे भी चाठते हो कम सर्फ अपनी ओकात से बाढ़ में करें ओकाब देखनी है सेट हाँ देखनी है तो चलो चैलेंज फेंकती हूं मैं तुम पर अरे हाथ उठाना तो दूर तुम सिर्फ एक पुरा लवज निकाल कर दिखाओ मेरे बारे में राम कसम अगर पूरे बाजार में इसी चड़ी से मारते मारते तेरे घर तक ना ने गई ना तो कच्री नाम नहीं मेरा अगर हिम्मत है तो बोल बोल कर दिखा मैं मूह नहीं लगना चाहता तुम जैसी औरतों की अरे सेट और तों को पाउं की जूदी समझ ना छोड़ दे जिस दिन सर पर पड़ेगी न तो बेभाव की पड़ेगी बात करता है साला अरे आवकाती क् असरी कि कहो तो जान से मरवा दे जाइए उसे नाली में जाना होगा बोटी-बोटी पिकेगी उसकी किसट किसट कर रिंग रिंग कर सड़ सड़ कर मरना होगा उस पत्साथ को कोठी Skill वो फ़ुसलन ठीक होगी उसके यह** करस्तिया है बंदोबस्त उसका किर दीयगं क्या वो पिछान क्या वो गैताई कskin पैने नहीं जाना मंहीं मैं खिलाऊंगो तुझे खिल मैं ।う मैं बोलू करें कि गभर बसाने के लिए भेज जाता मैंने रुपियों कमाने के लए भेज आ अभ इसे हराम का कि मत के ना मैं हूँ हूं कि नोने पता है कि में असमी आत्र पाप कों है यह तो एक श्टीर इंसान का बच्चा है जिसने फ्यार किया है मुझसे आज मैं तो बोलू प्यार करें तलने घरवाली समझे तलने अरे हराम कि जाके दू पुर्प कर दो जंडे वाली है नचने वाली है तब देखुक तैना प्यार रहे वह तुझे वर तो जैसे 25 को सीधी कर चुगाओ मैं अब तक तांगे तोड़कर डेरे में भी डाल दूगा ना तो भी घाटे में नहीं रहूंगा अरे ना रहे नाचने लायक बीस बच्चिस दिन भूके रहेगी तो खुद ही दिमाक्टिकाने आ जाएगा यह मॉस्य रखकर्स के पगड़के तो रख पहले इस बला को नुटादो जिसकी वज़ा से तरह कूद रही है कन्त अबने काट जा वरना यहीं कर जाओंगा तक नगतिये तरही हां मेरे होने वाले बच्चे की माँ हुलाँ हुला हुलाहुल की हुलाहुल मैं तो बोलू ना हुकम आप कुछ ना बोलो जी तंटना तंटन तारा चलती है क्या नौ से बारा यह ले नहीं यह ले कि जाओ कि समालो अपना यह घर अख्नी दुनिया मम्मी मम्म्मी मम्म म माममी नहीं रच सकती नहीं नहीं हूँ परदी नहीं लोगी नहीं बजूङए आह यहूँगी वह बास रवी बस मैंने उसे आगाह किया था मैंने सिंगाल को आगाह किया था मैं मिनुसिबल कमिश्णर मिस्टर सत्य प्रकाश का केस फिर से खोलने जा रहा हूं यह मिस्टर सत्य प्रकाश ने जेल में आत्म हत्या नहीं की थी उनकी हच्च्चा करवाई गई ती और में सफेद पोशों के काले कार्णाम को सारा कच्छा चित्था कल अदालत में खोलकर रख दूआ पूरे सबूतों के साथ यह नहीं हो सकता है रवी के पास हमारे खिलाफ जो भी सबूत है वो खत्म हमें चाहिए सिंगाल साप, हमने तो रवी का पूरा ओफिस चान मारा लेकिन हमारे फाइले, हमारे काज़ाद, ओफिस, सब गायब है कई यह हमारा नक्षा न पलट जाए हुआए हाई हciones भी सora mı टे एज कर दो इज कर दो कुर रह वी बाहिभ मा जी करन भाया ने पुलीस की हिरासत से भाग कर अच्छा नहीं किया खत्रा और बढ़ गया है हाँ खत्रा तो बढ़ गया है क्योंकि रवी वर्मा करन के पिता जी का केस फिर से खुलवा रहा है ताकि उन्हें जूटे कलंग से मुक्ति मिल जाए अगर ऐसे बे कहीं करन नही अगर करन का सामना रवी से हो गया तो वो उसे जिन्दा नहीं छोड़ेगा है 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 जल्दी रवी है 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 और है मैंने कहा था ना वकील मैं तुझे जिन्दा नहीं जोड़ूगा मार डालो मुझे मुझे मार कर तुम अपनी पिता की मौत का बदला तो जरूर ले लोगे लेकिन मेरी वज़े जो दाग उनकी चरित्र पर लगा है वो तो वहीं मिठेगा उसी अदालत में जहां वो लगा था क्या तुम मुझे चंद घंडों की महलत नहीं दे सकते कि मैं वहां जाकर उन्हें बेगुना साबित कर दूं उसके बाद तुम जो सजा मुझे देना चाहोगे न मैं उसे हसके कबूर करना है अगरन रवी ठीक है रहा है यह अदालत में उन्हीं लोगों का भाणडा फोने जा रहा है जो तुमारी प्रिता की मौत के भी जिम्यदार है और वो लोग इसे आदालत तक पहुंचने नहीं दे रहे है चल अदालत दुनिया की कोई भी ताकत तुझे आदालत पहुंचने से नहीं रोख सकती टो यह आ पहुंचने नहीं ध्यवाक का दो Folks का नंतोट कमउचने अभी बाबू रुख जाओ यहां तक आ गए बहुत आ गए अब इस रेखा को मत लांग ना एक रेखा ही तो लांगी थी सीता मैं यह ने आधी रामायन दुखों में गुजर गई तुम्हारी तो वैसे ही कष्टों में कट रही है काहे को और दुखों को न्योता देते हो हां लाओ मुझे दे दो लाओ बात रामायन की करते हो और इतना भी नहीं जानते कि जब रावन को जलाया जाता है तो उसके साथ साथ कुम करन और मेगनात भी चलकर खाक हो जाते हैं पता था मुझे पहले से पता था कि अच्छी तरह से समझाने पर भी नहीं ना समझेंगे हुआ है हलो लीजे सुनिये अपनी पूजा बिटिया की प्यारी प्यारी आवाज सुनिये सुनों हलो बेटा चोड़ बच्ची को कभीने बच्ची को कुछ हो गया तो छोड़ो गीनिमें तेहको अब यो समझ लो क्या दालत में जाके आपने खोला नहीं क्या आपकी पूजा विटिया हराम जादे तू क्या समझता है कि तू मौत का नंगा नाच नाचेगा तुम्हें डर के अपनी रादे बदल लूँगा यू पास्टवर्ड अजिの मरत मुपश्य कर रादर जालत के साथी नाचेजी लूँझ कंड उटम! खूल कि यह कुछ समझ में नहारा में लॉड कि आज कमिशनर सत्वप्रकास को चरित्रवान साबित करके मिस्टर रवी वर्मा क्या हासिल करना चाहते हैं जबकि एक दिन खुद इसी अदालत में खड़े होकर इन्होंने कमिशनर सत्वप्रकास को रिश्वत खोर साबित किया था और हमने इनकी जोरदार दलिलों पर तालियां बजाई थी का आश आपने वह तालियां नहीं बजाई होती है का इस दिन मैंने पहली बार जूट को जिताय था और सच को हराय था है लोगों ने तालियों के बज़ाय मेरे मूँपत थपड मार दियों होते है तो आज यह और वो वो उधर जो मेरी माँ बैठी हुई ना जज साब उसने मुझसे कहा था कि उस देवता को पत्थर मानने वाले हाथ लोगों के नहीं थे मेरे थे और उसने बिल्कुल ठीक कहा था जजद साब ठीक उसी तरह हैं जैसे सत्य प्रकाश जी का कतल भासी के फंदे से नहीं हुआ था कि उसकतल के असली मुझरिम वो थे जिनोंने फंदे बनाने वाले हाथों को खरीद कर उनका खून करने के लिए भेज दिया भाशन बहुत हो गया मिस्टर अगर आपके पास कोई नाम है और उसके खलाब कोई सबूत है तो पेश कीजिए वरना खा मखा अदालत का वक्त बर कि क्या बात है कुछ ने कि सोच्राओं धर्म इंसाफ और सच्चाए की लड़ाई में गुरू ने भी अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया था कि देखता हूं आज उसके अदालत में मेरी कुर्बानी क्या रंग लाती है कि पापा पापा कुर्भानald क쟁श्चों कि अच्चों कि पुजा पुजा बच्ची को अदालत से जाओ यह अदालत शरमसार है क्योंकि इस अदालत ने कमिशनर सत्य प्रकाश जैसे नेक, सच्चे, इमानदार इंसान के चरित्र पर दाग लगा है हम उनके मरनो प्रांद उनसे शमा याचना करते हैं और कभूल करते हैं कि कभी कभी कानून भी अपराधियों की चालाकी में उलजकर गलती कर बैठता है अधालत यह हुक्म जारी करती है कि कमिशनर सत्य प्रकाश के खून के इल्जाम में तेजेश्वर सिंगाल को फौरण हिरासत में लिया जाए और इन पर बाकी मामलों के मकदमें चला जाएं अथी रवी पूचा आप अगे बन अ एप, हागिसा अचछ उचछ अचछ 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 सेग्प सेग बडि़ सेग्प बढ़ मुझ़ तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते होच करो मैं कहता हूँ हट जा हट जा हट जा हट जा लड़के गोली मार दूगा हट जा इसाटर हट जाहा है वहाँ जा मैं प्रिजुक्यों मैं आपिको करी शर्टर्णों मत्यु है यह बढाई रभ्रू शर्लाइग करें आपड़Siें सब्कि कि यह लिजी कि चलिए करन भाईया कि मेरा हिसाब फिर भी तुछ पर बाकी है वकील हां मुझे याद है लेकिन इसके लिए तुम्हें जेल से छूट के आना पड़ेगा और तू क्या समझता है कानून मुझे छोड़ देगा नहीं हां छोड़ भी सकता है बशर्थे तुम्हे को अच्छा वकील मिले है तू लड़ेगा मेरा केस अप टेरा लेते तेरा लेते अवाल आरितश्य तेरा लेकिते अव्य देखिक ऑन दिखते वालाग आज देखिक टूहाला अजछाड़ देखिए गूंस अज़री उक्ताला आण देखक पे अभर और प्श्य पािए ना ना करिके चोबारे से, कुछ बोल कई वो इशारे से, कुड मोर कई लशिकारे से, दिल ले गई लूट कुवारे से, जोरी जोरी जुपके जुपके कैसा चात रूटाला हाँ, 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 ने ठक शक नी गेली थे बिच्चो पोर लेंगे या